नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं parul tyagi और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Good Morning India. प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi आज गुजरात और दीव का दौरा करेंगे और चक्रवात ताउते की वजह से हालात और नुकसान की समीक्षा भी करेंगे। बता दें, पीएम Modi भावनगर जाएंगे, जहां से वो उना, दीव, जाफराबाद और महुआ का हवाई सर्वेक्षण करेंगे। वहां से वापस आकर अहमदाबाद में एक समीक्षा बैठक भी करेंगे। बता दें, गुजरात में चक्रवात ताउते की वजह से कम से कम तेरह लोगों की जान चली गई है, जबकि तूफान की वजह से कई इलाकों में भारी बारिश और नुकसान की भी खबर है। वहीं कमजोर पड़ने से पहले सोमवार देर रात गुजरात में दस्तक देने वाले चक्रवाती तूफान की वजह से राज्य को भारी बारिश का सामना करना पड़ा और इस दौरान चली तेज रफ्तार की आंधी की वजह से कई खंभे और पेड़ भी उखड़ गए और घरों और सड़कों को भी नुकसान पहुंचा है। वहीं मौसम विभाग ने कहा है कि ताउते गुजरात के तट से बेहद गंभीर चक्रवाती तूफान के तौर पर आधी रात के करीब गुजरा और धीरे-धीरे कमजोर होकर गंभीर चक्रवाती तूफान और बाद में कमजोर होकर अब चक्रवाती तूफान में बदल गया है। देश जानलेवा coronavirus की दूसरी लहर से जूझ रहा है। इस बीच प्लाज्मा थेरेपी को लेकर अब एक नई बहस छिड़ गई है। नेशनल covid टास्क फोर्स ने प्लाज्मा थेरेपी को covid treatment प्रोटोकॉल से ये कहते हुए हटा दिया है कि ये कारगर नहीं है, लेकिन इससे ठीक उलट आईएमए यानी कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने प्लाज्मा थेरेपी का समर्थन किया है। कोरोना की दूसरी लहर में जरूरतमंद लोग कोरोना से ठीक हुए लोगों से प्लाज्मा डोनेट करने की गुहार लगा रहे थे, क्योंकि माना जा रहा था कि प्लाज्मा थेरेपी से कोरोना का इलाज संभव है। लेकिन covid 19 पर बनी नेशनल टास्क फोर्स ने प्लाज्मा थेरेपी को treatment प्रोटोकॉल से हटा दिया है। कहा गया है कि प्लाज्मा थेरेपी कोरोना मरीजों के उपचार में असरदार नहीं है। मरीजों की मौतों को कम करने में भी प्लाज्मा थेरेपी काम नहीं आएगी। ये दोनों दावे लंबे रिसर्च के आधार पर किए गए हैं और वैज्ञानिक तथ्यों को आधार मानते हुए ही सरकार ने प्लाज्मा थेरेपी को हटाया है। लेकिन तीन लाख से ज्यादा डॉक्टरों के समूह वाली संस्था आईएमए अब भी प्लाज्मा थेरेपी पर भरोसा जता रही है। आईएमए के वित्त सचिव डॉक्टर अनिल गोयल ने कहा है कि प्लाज्मा थेरेपी मरीज के तीमारदार की मंजूरी से दिया जा सकता है, ऑफ लेबल किया है, मना नहीं किया है। नेपाल के पोखरा में आज सुबह भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। बता दें, जिसकी तीव्रता रिक्टर पैमाने पर पाँच दशमलव तीन मापी गई। राष्ट्रीय भूकंप केंद्र के अनुसार स्थानीय समय अनुसार सुबह करीब पाँच बजकर बयालीस मिनट पर ये झटके महसूस किए गए। भूकंप का केंद्र लामगंज जिले के बुलबुले में स्थित था। फिलहाल जान माल के नुकसान की कोई खबर सामने नहीं आई है। नेपाल में आए भूकंप के झटके सीमा से सटे बिहार में भी महसूस किए गए हैं। बता दें, बिहार के सीमावर्ती इलाकों में तेज झटके महसूस किए गए। इससे पहले अट्ठाईस अप्रैल को काठमांडू घाटी में रिक्टर पैमाने पर पाँच दशमलव दो तीव्रता वाला भूकंप आया था। धरती मुख्य तौर पर चार परतों से बनी हुई है। इन पर कोर, आउटर कोर, मेंटल और क्रस्ट, क्रस्ट और ऊपरी मेंटल कोर को लिथोस्फेयर कहते हैं। ये 50 मीटर की मोटी परत के कई वर्गों में बटी हुई है, जिसे टेक्टोनिक प्लेट्स कहा जाता है। ये टेक्टोनिक प्लेट्स अपनी जगह पर हिलती रहती हैं। जब ये प्लेट्स बहुत ज़्यादा हिल जाती हैं तो भूकंप महसूस होता है। वैक्सीन की कमी पर आलोचना झेल रहे केंद्र सरकार के मंत्री नितिन गडकरी ने कहा है कि अगर देश में वैक्सीन की कमी हो रही है तो और कंपनियों के इसे बनाने की अनुमति दी जानी चाहिए ताकि लोगों की जान बचाई जा सके। इसके अलावा लाइफ सेविंग ड्रग को भी और कंपनियों को बनाने का लाइसेंस दिया जाना चाहिए। उन्होंने ऑक्सीजन की कमी की वजह से हुई सैकड़ों लोगों की मौतों पर भी दुख व्यक्त करते हुए कहा कि देश में अंतिम संस्कार का बेहतर प्रबंध किए जाने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि यदि टीके की आपूर्ति के मुकाबले उसकी मांग अधिक होती है तो उससे समस्या खड़ी होगी, इसीलिए कई और कंपनियों को टीके का उत्पादन करने में लगाया जाना चाहिए। इसके लिए टीके में मूल पेटेंट धारक कंपनी को दूसरी कंपनियों द्वारा 10% रॉयल्टी का भुगतान किया जाना चाहिए। नितिन गडकरी ने कहा कि अगर ज्यादा कंपनियों को वैक्सीन बनाने में लगाया जाए तो हमारे देश की मांग पूरी हो सकती है। उन्होंने कहा कि एक बार जब देश में मांग की पूर्ति हो जाए तो उत्पादन सरप्लस को तब ही विदेश में निर्यात किया जा सकता है। गडकरी विश्वविद्यालय के कुलपतियों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संबोधित कर रहे थे, तभी उन्होंने इन सब बातों का जिक्र किया। Good morning india में फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.